नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी LIC में अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड को कैसे रजिस्टर्ड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि हमें बैंक में और सिम कार्ड के साथ अपना आधार कार्ड रजिस्टर्ड करना बहुत ही ज़रूरी है, वैसे ही LIC में भी अपना आधार कार्ड और अपना पैन कार्ड रजिस्टर्ड करना बहुत ही ज़रूरी है। तक आपको LIC, जो भी आपकी LIC या बीमा है उसके अंदर आपको आधार कार्ड जो है वो रजिस्टर्ड करवाना बहुत ही ज़रूरी है और वो कैसे आप कर सकते हैं वो मैं आपको इस video में बताऊँगा। तो सबसे पहले आप अपने गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लीजिएगा। अब देखिए, गूगल ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है L I C India dot in. तो दोस्तों प्लीज़ आप ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी है LIC के साथ अपने आधार कार्ड और पैन को रजिस्टर्ड करना। ठीक है दोस्तों, तो आपको यहाँ पर लिखना है W W W dot L I C India dot in. तो देखिए मैंने ये लिख दिया और मैं इसको यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। देखिए जैसे मैंने यहाँ पर ओपन किया तो ये पहला लिंक जो आपको दिखेगा W W W dot L I C India dot in, तो आपको यहाँ पर ये क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए LIC of India का ये ऑफिशियल पेज है, सरकारी वेबसाइट है, ये ओपन हो चुकी है। दोस्तों हमने अपने चैनल पर एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि आधार कार्ड के बिना आप 10 ज़रूरी कामों को नहीं कर पाएंगे और LIC एक उनमें से ही एक बहुत ही ज़रूरी काम है और बाकी के ज़रूरी कामों को जानने के लिए आप हमारे चैनल पर जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हैं। हो सकता है आपके भाई बहन ने LIC ले रखी हो, आपके माता पिता ने ले रखी हो, आपके आंटी अंकल और आपने भी ले रखी हो। तो दोस्तों आप सारी LIC जो भी आपकी Policy है आप इस तरह से उसको आधार कार्ड और पैन कार्ड के साथ उसे लिंक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों अपने परिवार को भी इस बारे में गाइड ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए जैसे ही हमने उस पर क्लिक किया Link LIC policy पर, देखिए तो इस तरह का एक पेज खुलेगा। अब आपको हम बता दें कि जब आप ये काम करें तो आपके पास आपका आधार कार्ड आपके हाथ में होना ज़रूरी है, आपका पैन कार्ड आपके हाथ में होना ज़रूरी है और आपका एक मोबाइल, और मोबाइल वो होना चाहिए जो आपने आधार कार्ड के वक्त दिया था, वही नंबर आपके पास होना चाहिए जो आपने आधार नंबर के साथ रजिस्टर्ड करवाया हुआ है। ठीक है दोस्तों, अब इसमें सबसे नीचे आपको देखिए एक ऑप्शन दिखेगा प्रोसीड का, तो यहाँ पर प्रोसीड पर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे अब ये एक इस तरह का पेज खुल जाएगा। अब इस पेज पर आपको क्या लिखना है, देखिए सबसे पहले आपको लिखना है अपना नाम, और नाम जो कि आधार कार्ड पर लिखा हुआ है बिल्कुल वैसा का वैसा ही यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, उसके बाद आपको अपना फादर नेम लिखना है और उसके बाद आपको अपना आधार नंबर यहाँ पर डालना है। ठीक है, आधार नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर अपना जेंडर लिखना है, आप मेल हैं फीमेल हैं, यानी कि आप पुरुष हैं या महिला हैं वो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। और उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी लिखनी है यहाँ पर। अगर आपकी ईमेल आईडी नहीं है तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं, नहीं तो आप अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर लिख दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना पैन नंबर लिखना है। ठीक है, पैन नंबर आपके पैन कार्ड पर लिखा होगा। और उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है अपना मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर आपको वही देना है जो आपके आधार नंबर के साथ लिंक है। तो यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर लिखिए, क्योंकि मोबाइल नंबर पर आपका एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को डालने के बाद ही यहाँ पर आपका Aadhar number इसके साथ लिंक होगा। ठीक है, यहाँ पर मोबाइल नंबर लिखने के बाद यहाँ पर नीचे आपको अपना Policy नंबर लिखना है। Policy नंबर आप जब अपने LIC के जो पेपर हैं उस पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर आपका Policy नंबर दिख जाएगा, वो नंबर आपको यहाँ पर लिखना है। और ये नंबर लिखने के बाद नीचे आपको देखिए ये ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर आपको इस चेक बॉक्स पे चेक कर देना है। जैसे आप इसको चेक कर देंगे तो नीचे जाएंगे, आपको देखिए यहाँ पर एक कैप्चा कोड दिखेगा आपको। तो यहाँ पर जो जो ये कैप्चा लिखा हुआ है, अगर छोटे अक्षर लिखा है तो छोटे अक्षर डालने हैं और बड़े अक्षर हैं तो बड़े, तो वो आपको यहाँ पर लिख देना है सेम। ये कैप्चा कोड आपको यहाँ ऊपर इसमें लिख देना है देख देख कर। ठीक है, अगर वो आपको ये समझ नहीं आएगा आ रहा तो आप यहाँ पर क्लिक करके दूसरा कैप्चा भी मंगा सकते हैं और उसके बाद ये गेट ओटीपी पर क्लिक कीजिए। तो जैसे आप गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी नंबर आएगा जो आपको यहाँ पर डालना होगा। जैसे आप उस ओटीपी नंबर को यहाँ पर डाल देंगे तो आपका जो Aadhar number और पैन, पैन नंबर जो है वो आपकी LIC policy के साथ रजिस्टर्ड हो जाएगी। तो दोस्तों देखा, बहुत ही सिंपल तरीका है और आप दो से पाँच मिनट के अंदर ही अपने घर बैठे अपने फ़ोन पर भी अपने LIC के साथ अपने Aadhar number और अपने पैन नंबर को लिंक कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। तो अपने भाई बहन, अपने माता पिता, अपने आंटी अंकल, अपने पड़ोसी सबको इस बारे में बताइए ताकि उनकी LIC बंद ना हो जाए। और इस वीडियो को अगर आपको ये पसंद आई तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइए और इसे लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, और अपने परिवार और अपने आसपास के सभी लोगों के साथ इसे शेयर कीजिए ताकि वो इसका फ़ायदा उठा सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों, या आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं दोस्तों। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।